आज इस वीडियो में मैं तीसरे बायस के ऊपर बात करने वाला हूं जिसका नाम है Hindsight Bias. जी हाँ, और ये बायस भी बहुत कॉमन है, बहुत लोगों में देखने को मिलता है। ये बायस बेसिकली हमको धोखा देता है। ये बायस हमें विश्वास दिलाता है कि कोई चीज़ अगर कोई इवेंट हुआ है तो वो किसी वजह से हुआ है। इवन आपने भी नोटिस किया होगा, हमारे घर में कोई ऐसा होता है एक जना कि वो हर चीज़ को ना हर, किसी ना किसी चीज़ से रिलेट कर लेता है कि अगर ये चीज़ हुई है तो इसके पीछे ये वजह है, अगर ये हुआ है तो ये वजह है। तो यहाँ कोई बुरा नहीं है, हमें ये समझना है कि वो कहीं ना कहीं you know hindsight bias का you know शिकार है, है ना। वो कहीं ना कहीं वो उसके बायस you know affected हैं, जिस वजह से उसके माइंड में ये सब चीज़ें आ रही हैं, उसका ब्रेन ये सब काम कर रहा है। और फिर वो लोग क्या करते हैं ना कि वो उस चीज़ को प्रोटेक्ट करते हैं, you know बता के रहते रहते हैं लोगों को कि यार इस वजह से ये हुआ था, इसलिए तुम ये काम मत करना, है ना। तो बेसिकली ये एक जरिया है कि हम जो रियलिटी है उसको छुपा रहे हैं। हम जो लाइफ हमें पता है अनप्रेडिक्टेबल है, कुछ भी कुछ हो सकता है, ना तो पास्ट हमने देखा है ना फ्यूचर हमने देखा है, है ना, कुछ भी हो सकता है। तो हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, हम डर में जी रहे हैं, हम रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आपको नहीं पता कि कोई चीज़ हुई है तो वो इस वजह से हुई है। अगर आपको साइंटिफिक प्रूफ है, अगर आप जानते हैं कि हाँ इसी वजह से हुई है, तो ये जो है ना Hindsight Bias, ये बिल्कुल गलत है। अगर मैं इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ तो आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं कि ये वीडियो बिल्कुल गलत है। लेकिन अगर इसके ऊपर कोई प्रूफ नहीं मिला है और ये सच में एक बायस है, तो हमें इसके ऊपर काम करना पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी एनर्जी वेस्ट हो रही है। हम अननेसेसरी उन चीज़ों में फंसते चले जा रहे हैं जिसमें जिसका कोई लेना देना ही नहीं है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, अच्छी चीज़ें हैं देखने को, you know बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो जो हमारे साथ अच्छा भी होता है तब तो हम नहीं बोलते हैं कि हमारे साथ अच्छा हो गया है। हमारे साथ अगर कुछ हो जाता है तो हम उस चीज़ को उससे रिलेट करने लगते हैं, है ना, कि मेरे साथ ये हुआ था इस वजह से ये हुआ था, इसलिए हम सबको बोलते रहते हैं कि तू भी मत करना। तो ये एक तरीके से प्रचलन चल गया है, है ना, हर कोई इसको मानने लगा है सिर्फ एक बंदे के डाउट की वजह से कि इस वजह से ये होता है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, उससे हमें बेटर अंडरस्टैंडिंग आएगी, है ना। इस टाइप के काफ़ी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन ये एग्जाम्पल्स कॉमन है, इवन आपने भी नोटिस किया होगा कभी ना कभी। कभी क्या होता है, कभी हम जा रहे होते हैं सड़क पे, है ना, या आपने किसी के मुंह से सुना होता है कि जब हम जा रहे होते हैं तो बिल्ली हमारा रास्ता काट देती है, है ना, काली बिल्ली या कोई सी भी बिल्ली हो, कलर मैटर नहीं करता, मोस्टली काली बिल्ली को लोग ज़्यादा बोलते हैं, तो वो हमारा रास्ता काट देती है। तो हम क्या करते हैं उस टाइम पर, हमारे माइंड में एकदम बायस ट्रिगर हो जाता है और हम पीछे हो जाते हैं, या तो हम थोड़ी देर रुक जाते हैं या पीछे हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे माइंड में डर आ गया है कहीं ना कहीं कि यार मैंने पिछली बार बिल्ली पे रास्ता काटा था तो मेरे साथ ये हुआ था, है ना, या हमने सुनते आ रहे हैं प्रचलन वाली बातें कि उसके साथ ये हुआ था ना क्योंकि उसने बिल्ली से रास्ता काटा था, है ना। लेकिन क्या आपको सच में रियलिटी पता है? जिसने ये प्रचलन शुरू किया है उससे जाके, अगर पैसे तो वो जिंदा नहीं होगा बहुत, ये तो कई सालों से चलती आ रही हैं चीज़ें, लेकिन उससे जाके आप पूछो कि भाई इसका प्रूफ दे तू मुझे कि तेरी वजह से अगर कोई इवेंट हुआ you know इस वजह से हुआ बिल्ली के रास्ता कटने पर, अगर ये तू प्रूफ दे देगा तो मैं उसको नहीं मानूंगा। लेकिन हम क्या करते हैं, हम बिना प्रूफ करे, बिना ऐसी चीज़ों पर भरोसा कर लेते हैं जिसकी वजह से हमारी एनर्जी वेस्ट होती है। क्योंकि यहाँ बात बिल्ली के रास्ता काटने की वजह से नहीं है। अब आपके माइंड में ना वो निगेटिविटी आ गई एक्चुअली। आप ये जो चीज़ है, माइंड बहुत पावरफुल चीज़ है एक्चुअली, जो आप सोचने लगते हो वही होने लगता है। तो अब आपने जब बिल्ली पे रास्ता काटा ना, तो वो जो आपके साथ हुआ वो बिल्ली के रास्ते की वजह से नहीं हुआ, क्योंकि आपके माइंड में वो एनर्जी आ गई, थॉट आ गया उस टाइप का, तो आपके साथ गलत हो जाएगा। समझ रहे हैं आप? ये बहुत डीप है। माइंड वैसे ही करता है जैसे ही जैसा हम सोचते हैं, माइंड वैसे ही हमें दिखाता है जैसा हम देखना चाहते हैं, है ना। तो इसलिए आपको समझना है कि रियलिटी कुछ और है, पास्ट और फ्यूचर किसी ने देखा है, लाइफ अनप्रिडिक्टेबल है। अगर मैं लाइफ को जानता हूँ, मैं देखता हूँ कि हाँ फ्यूचर में जो हो सकता है या पास्ट को मैं जानता हूँ, तो मैं कह सकता हूँ कि हाँ भाई यार ये चीज़ तेरे लिए सही नहीं है क्योंकि इस वजह से ये हुआ है। लेकिन ना आप हो ना मैं, कोई नहीं, किसी ने नहीं देखा है, है ना। इसलिए अपनी एनर्जी को इस चीज़ में वेस्ट मत करिए। बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं देखने को, क्योंकि ये प्रचलन ना ये कहीं ना कहीं हमें बर्बाद कर रहे हैं, हमारी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं डेली बेसिस पर। क्योंकि आप किसी चीज़ से बचना चाहते हैं, लेकिन उस बचने की वजह से ना आप अननेसेसरी अपने अंदर गार्बेज डाल रहे हैं और वो आपको वीक बना रहा है। आप डर रहे हैं लाइफ से, आप सच में आप डर रहे हैं लाइफ से, आप खुलकर जी नहीं रहे हैं। सब लोग डर रहे हैं, डर की वजह डर डर के जी रहे हैं लाइफ को। तो क्या जीना हुआ अगर अगर हम डर डर के जी रहे हैं लाइफ को, तो क्या जीना हुआ? अगर जीना एक ही लाइफ मिली है तो खुल के जीते हैं ना। तो ये जितने भी बायस हैं, जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं, उनको सबको ब्रेक करते हैं, बिलीफ्स को ब्रेक करते हैं और देखते हैं कि एटलीस्ट सामने देखते हैं कि होता क्या है, है ना। और एक बात और मैं बताऊं, जो चीज़ होनी होती है ना वो होती है, वो होने के लिए होती है एक्चुअली। उसको ना तो आप बदल सकते हो, ना मैं बदल सकता हूँ, ना ऊपर वाला बदल सकता है, वो होने को होती है। इसलिए आपको ये रियलिटी एक्सेप्ट करनी है कि जो चीज़ होनी है वो होगी, उसमें कोई इंटरफेयर, कोई कुछ नहीं कर सकता। लेकिन अगर आप उस होने को किसी और चीज़ से रिलेट करते हैं तो ये आपकी प्रॉब्लम है, या आप ही अपने आप को you know destroy कर रहे हैं, अपने माइंड में निगेटिव एनर्जी डाल रहे हैं, जिससे आपकी लाइफ बेटर होने की वजह से और ख़राब हो जाती है। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बोल सकता हूँ। मैं यहाँ पे you know किसी के अगेंस्ट नहीं जा रहा हूँ, किसी के जो बिलीफ्स हैं उसको भी मैं ब्रेक नहीं कर रहा हूँ, उनके बिलीफ्स को भी मैं रेस्पेक्ट कर रहा हूँ, सब चीज़ को मैं रेस्पेक्ट दे रहा हूँ। लेकिन आपको खुद उस प्रूफ को देखना है, उस प्रूफ को निकालना है कि अगर ये चीज़ हुई है तो उसके पीछे क्या रीज़न है। अगर आप रीज़न फाइंड कर लेते हैं तो आप मुझे वीडियो बनाकर आप मुझे टैग कर सकते हैं और बोल सकते हैं कि ऋषभ you are wrong, ये चीज़ हुई थी इस वजह से हुई थी, you are wrong, है ना। तो मैं अपने वर्ड्स वापस ले लूँगा और ये जो बायस है, साइकोलॉजी जो बायस चल रहे हैं, ये भी सब मैं you know direct में पॉइंट करूँगा जिसने ये you know concept निकाला है, है ना। लेकिन अगर ये रियलिटी नहीं है और ये हमारी इमेजिनेशन है तो हमें इसके ऊपर सोचना ज़रूरी है।